Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों को रिव्यू देने वाली हूँ ममाअर्थ के अनियन shampoo का। गाइस, इस shampoo का कंप्लीट रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और साथ ही बताऊँगी अपना एक्सपीरियंस इसको यूज़ करने के बाद मुझे कैसा फील हुआ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। सबसे पहले इसके प्राइस की बात कर लेते हैं। इसका प्राइस है टू फोर्टी नाइन रुपीज़। आप देख सकते हैं इसकी क्वान्टिटी टू हंड्रेड एम एल है गाइस। तो ये अच्छी खासी क्वांटिटी में आपको मिल जाएगा और काफ़ी अफोर्डेबल भी है। इसका लिंक भी दे दूँगी आपको डिस्क्रिप्शन में। और इसके इंग्रेडिएंट्स भी आप देख सकती हैं। इसमें बेसिकली सभी नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मिलाकर इस प्रोडक्ट को बनाया गया है। और इसमें अनियन है जो इसका की इंग्रेडिएंट है। अनियन बहुत ज़्यादा अच्छा होता है अपने बालों के लिए। अनियन से जो आपके बाल सॉफ्ट होते हैं और थिक होते हैं, यानी हेयर फॉल का जो प्रॉब्लम होती है वो दूर होती है गाइस। तो ये वाला जो shampoo है इसको मैंने ट्राई किया लगभग वन से टू मंथ तक मैंने इसको ट्राई किया है और उसके बाद अपना एक्सपीरियंस आप लोग को बताने वाली हूँ मुझे कैसा फील हुआ गाइस। इसको यूज़ करने के बाद सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि इस shampoo को जब आप यूज़ करते हैं तो सबसे पहले ऑयलिंग ज़रूर करना है और ऑयलिंग करने के बाद उसको यूज़ करना है। ऑयलिंग भी आपको ममाअर्थ का ये ही मिल जाएगा अनियन वाला, आप वो यूज़ कर सकते हैं। ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है और ये हेयर फॉल को कंट्रोल करता है क्योंकि जो अनियन होता है ना बालों को थिक बनाता है, उससे हेयर फॉल कंट्रोल होता है। पैराबिन नहीं है इसमें। इसको यूज़ करने के बाद मेरे जो बाल हैं काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं और थिक भी होते हैं। अगर आपको, अगर आप इस प्रोडक्ट को रेगुलर यूज़ करते हैं तो होता है, ठीक है। यानी अगर आपको इसका बेनिफिट लेना है तो आपको इसको रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा। ओके गाइस, रेगुलर यूज़ मतलब इसको वीक में वन टाइम तो एटलीस्ट आपको लगाना पड़ेगा। इसका आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं अपने बालों में या ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद shampoo करना है। तो ये हर्बल shampoo है, मतलब काफ़ी ज़्यादा नेचर से एक्सट्रैक्ट करके चीज़ें इसमें मिलाई गई हैं और काफ़ी अच्छा shampoo है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनकी लिस्ट मैं आपको दे दूँगी, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी गाइस, वहाँ भी आप जाके देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे वही सब चीज़ें लिख रखी है, पैराबेन फ्री है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। और मामाअर्थ ब्रांड आप लोगों ने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स मामाअर्थ निकालता है। तो ये वाला shampoo काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ मैं इससे और लॉन्ग टर्म तक आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके जो बालों की फ्रीजीनेस होती है, ड्राई होते हैं आपके बाल, वो चीज़ दूर हो जाती है, आपके बालों को हाइड्रेटेड रखती है ये, ठीक है गाइस। तो आप इस shampoo को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई ऐसा shampoo देख रहे हैं जो केमिकल फ्री हो और आपके बालों को अच्छे से सूद करे और सॉफ्ट बनाए और आपका हेयर फॉल कंट्रोल करे तो ये वाला shampoo ज़रूर ट्राई करना। चलिए ठीक है गाइस, मिलते हैं आप नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। Thank you guys, bye bye.